अगर आपको कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है या फिर आप मीठा बनाने का सोच रहे हैं तो आज मैं आपको chawal के बहुत ही टेस्टी दानेदार laddu बताऊंगी। नॉर्मली chawal ke ladoo बनाने के लिए बहुत ज़्यादा समय लगता है और बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, बट आज मैं आपको एक नए तरीके से बताऊंगी जिससे कि आपको बहुत ही कम मेहनत भी लगेगी, साथ ही में आपका टाइम भी बचेगा। और एक बार आपने इसे बना लिया तो महीने भर तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। हेलो दोस्तों, मैं रश्मि और आपका स्वागत है Ray Kitchen में। और अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो Subscribe Kare और Bell Icon को प्रेस करना ना भूलें। यहाँ पे मैंने एक कप chawal ka aata लिया है। तो सबसे पहले chawal ke aate को जो है हमें हल्का सा रोस्ट करके लेना है। तो इसके लिए गैस पे मैंने एक कढ़ाई चढ़ाई है। आंच को जो है हम धीमा रखेंगे और धीमी आंच पे इसे लगातार चलाते हुए भूनेंगे, जिससे कि इसके अंदर की जो नमी है वो चली जाए और इसका जो कच्चापन है वो भी चला जाए। क्योंकि हम laddu बना रहे हैं तो chawal ka aata हमें बिल्कुल भी कच्चा नहीं चाहिए और साथ ही में इसमें नमी नहीं होनी चाहिए, वरना laddu जो है लंबे समय तक नहीं रहते हैं। यहाँ पे हमें एक बात का ध्यान देना है कि आटा जो है हमें ब्राउन नहीं करना है और ना ही जलाना है। इसका जो कलर है वो एज it is रहना चाहिए। अगर आपके पास chawal ka aata नहीं है तो आप इसे घर पे भी आसानी से बना सकते हैं। करना यह है कि जो भी chawal आपके पास है इसे आपको अच्छे से वॉश करके लेना है। फिर कोई भी एक कॉटन क्लोथ पे या किसी भी एक सूती कपड़े पे उन chawal का पानी निकाल कर उसे chawal को डालकर फ़ैन के नीचे उसे पूरी तरह से सूखा के लेना है। जब ये पूरी तरह से ड्राई हो जाए, पाँच छः घंटे में पूरी तरह से अच्छे से ड्राई हो जाते हैं, या फिर आप ओवरनाइट भी इसे रख सकते हैं फ़ैन के नीचे। फिर आप उसे हल्का सा तवे पे या कढ़ाई में या पैन में हल्का सा उसे भून लें, जिससे कि उसके अंदर की जो नमी है वो चली जाए। उन्हें ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा रोस्ट करके लेना है। फिर उसके बाद आप मिक्सी में उसे पीस लें तो chawal ka aata बनकर रेडी हो जाता है। तो आप इस तरह से घर पे ही chawal ka aata जो है बनाकर रख सकते हैं। तो अगर laddu बनाने के लिए आप इस तरह से chawal का इस्तेमाल कर रहे हैं, वो हर घर में अलग-अलग क्वालिटी का होता है। कोई कोलम इस्तेमाल करता है, कोई बासमती इस्तेमाल करता है। तो आप जिस क्वालिटी का chawal इस्तेमाल करोगे उसी का टेस्ट आपके laddu में आएगा। अगर आपने laddu बनाने के लिए बासमती का इस्तेमाल किया है तो डेफिनेटली आपके जो laddu है वो बहुत ही ज़्यादा खुशबूदार भी बनेंगे और टेस्टी भी बनेंगे। इसे भूनकर लगभग पाँच से छः मिनट हो गए हैं। ये कैसे अच्छे से भून गया है, यानी कि अच्छे से रोस्ट हो गया है, इसका जानने का तरीका ये है कि इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगती है सौंधी सौंधी। बट अगर आप घर पे ही chawal ka aata बना रहे हो तो उसे आप इतनी देर के लिए ना भूनें, उसे आप तीन से चार मिनट के लिए भून के ले सकते हैं, क्योंकि chawal को हम लोग ऑलरेडी भून कर फिर उसका पाउडर बनाते हैं। तो चलिए अब हम laddu बनाने के लिए इसमें बाकी के जो Ingredient है उसे मिलाते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास घर पे बना हुआ घी है, तो लगभग दो बड़े चम्मच हम इसमें घी ऐड करेंगे। घर पे आसानी से घी कैसे बनता है उसका वीडियो मैंने ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर किया है।
साथ ही में मेरे पास यहाँ पे दूध की मलाई है, तो ये लगभग पाव कप यानी कि दो बड़े चम्मच भर कर मैं ये मलाई डाल रही हूँ। मलाई से हमारे जो laddu को है ना वो काफ़ी अच्छा रिचनेस तो मिलेगा ही, साथ ही में हमारे जो laddu है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे। यहाँ पे हम कहीं मावा या खोया का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, उसकी जो कमी है ये जो हमारी मलाई है वो पूरी कर देगी। तो यहाँ पे अगर आपके पास घी नहीं है और सिर्फ मलाई है तो यहाँ पे मैंने पाव कप के करीब डाली है मलाई, तो आप यहाँ पे आधे कप मलाई का इस्तेमाल करें। और अगर आपके पास जमी हुई मलाई नहीं है और सिर्फ घी है तो आप यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच डाले हैं, तो आप यहाँ पे पाव कप घी का इस्तेमाल करें। तो देखिए जैसे घी और मलाई आटे में मिल गया है तो आटे का जो कलर है पूरी तरह से अब चेंज हो गया है और इसका टेक्सचर भी आप देख सकते हैं कि चेंज हो गया है और साथ ही में दानेदार बनने लगा है। तो चलिए अब हम बाकी के Ingredient भी मिला लेते हैं। अब हम इसमें आधा कप डेसिकेटेड कोकोनट डालेंगे, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर मिलेगा। चावल के साथ डेसिकेटेड कोकोनट का जो टेस्ट है काफ़ी बढ़िया लगता है। अगर आपके पास डेसिकेटेड कोकोनट नहीं है तो आप यहाँ पे सूखे नारियल का बुरादा भी डाल सकते हैं और अगर आपके पास नारियल नहीं है तो आप इसे ना डालें, आप सिर्फ इसे चावल के आटे से भी बना सकते हैं। साथ ही पे यहाँ पे मैंने आधा कप चीनी ली है। चीनी की जो क्वांटिटी है आप अपने पसंद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा मीठे laddu पसंद है तो आप यहाँ पे चीनी और भी ऐड कर सकते हैं। अभी हमें इसे दो मिनट के लिए अच्छे से भूनना है, जिससे कि जो हमने चीनी डाली है वो भी अच्छे से मेल्ट हो जाए और हमारा जो मिक्सचर है वो परफेक्टली बनकर रेडी हो जाए। और आपको एक बात का ध्यान देना है कि पूरा जो प्रोसेस है ना हमें धीमी आंच पे करना है, कहीं भी आंच को हमें तेज़ नहीं करना है, क्योंकि chawal ka aata है, हमने नारियल डाला है, वो जलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो इसे तब तक भुनेंगे जब तक कि जो डेसिकेटेड कोकोनट है उसमें से तेल भी रिलीज़ ना हो जाए और हमारी जो चीनी है वो भी पूरी तरह से मेल्ट ना हो जाए। पीसी हुई चीनी है तो इसे मेल्ट होने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। तो यहाँ पे ही आपको टेस्ट करके देखना है कि आपको मीठापन कितना चाहिए। मेरे लिए आधा कप चीनी सफिशेंट है, इतना मीठापन मेरे लिए परफेक्ट है। तो देखिए सारी चीज़ें अच्छे से मिलकर रेडी हो गई है। तो अब हम करेंगे कि गैस को ऑफ कर देंगे और इसे ढक देंगे और इसी तरह से इसे 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे, जिससे कि ये अपने भाप में ही पकता रहे। कि जो हमने लीड यानी कि जो ढक्कन हमने कढ़ाई पे लगा के रखा था उसके ऊपर आपको पानी नज़र आ रहा होगा, यानी कि जो भाप बनी थी उसका वो पानी इसके ऊपर आके जम गया है। भाप की वजह से इसके अंदर मॉइस्चर आ जाता है, जिसके वजह से हमारे जो laddu है काफ़ी सॉफ्ट बनते हैं और जो भी बचा कुचा इसमें कच्चापन है वो भी चला जाता है, वो अपने भाप में अच्छे से पककर रेडी भी हो जाते हैं। यहाँ पे मेरे पास आधा छोटा चम्मच इलायची का पाउडर है, पिस्ता और कुछ बादाम के पीसेस हैं। तो ये आप अपने पसंद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैं यहाँ में दो बड़े चम्मच भरकर डाल रही हूँ। जितने ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद है आप उसमें ऐड कर सकते हैं। आप यहाँ पे काजू, किशमिश, चिरौंजी जो भी आपके पास अवेलेबल है वो आप डाल सकते हैं। और अगर आपके पास ड्राई फ्रूट्स नहीं है तो भी बिना ड्राई फ्रूट्स के भी आप इन्हें बना सकते हैं।
तो ये जो हमारा मिक्सचर है वो एकदम पूरी तरह से हमें ठंडा नहीं चाहिए, ये हल्का गर्म होना चाहिए, इतना गर्म कि हम इसे छू सकें। एकदम ठंडे मिक्सचर में अगर आप बनाओगे तो आपके जो laddu है वो प्रॉपर नहीं बनेंगे, इसलिए ये जो मिक्सचर है वो हल्का गर्म होना ज़रूरी है। तो आप देख सकते हैं कि ये अब पूरी तरह से बाइंड नहीं हो रहा है, यानी कि इसके laddu आसानी से नहीं बन रहे हैं। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने आधा कप दूध लिया है। ये जो दूध है वो गर्म दूध है, तो इस recipe के लिए ठंडा दूध या फिर नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाला दूध नहीं लेना है, गर्म दूध का ही इस्तेमाल करना है। और दूध को जो है एक साथ हम नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, कितनी हमें ज़रूरत है उस हिसाब से। देखिए दो बड़े चम्मच दूध में ही ये अच्छे से बाइंड हो रहा है, तो इससे ज़्यादा दूध की मुझे ज़रूरत नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे आधा कप दूध लिया था, उसमें से सिर्फ मैंने दो बड़े चम्मच दूध इस्तेमाल कर रही हूँ, बाकी का दूध हम साइड में रख देंगे। और अब हम फटाफट laddu बनाना शुरू कर दें, क्योंकि अगर मिक्सचर ठंडा होने लगेगा वैसे वैसे आपका जो laddu है वो अच्छे से बनेगा नहीं। यहाँ पे मुझे दो बड़े चम्मच दूध लगा है। हो सकता है कि दूध की जो क्वांटिटी आपको थोड़ी कम या ज़्यादा लग सकती है, ये पूरी तरह से chawal ke aate की क्वालिटी पे डिपेंड है। तो ये देखिए हमारा पहला laddu बनकर रेडी है। लग रहा है ना बहुत ही टेम्पटिंग और बहुत ही टेस्टी। जैसे कि मैंने कहा कि इसे अच्छे से हमने रोस्ट किया है तो इसका जो लाइफ शेल है वो बढ़ जाता है। तो बिना इसे फ्रिज में रखे हुए, यानी कि ऐसे आप बाहर इसे रख सकते हैं, आठ दिन तक आपके जो laddu है एकदम परफेक्ट रहेंगे। बट उससे ज़्यादा समय के लिए अगर आपको स्टोर करके रखना है तो आप इसे एयर टाइट कंटेनर में भर कर फ्रिज में रखें, जिससे कि आप इन्हें महीने भर तक आराम से इंजॉय कर सकते हैं। तो ये सारे laddu बनकर रेडी है। और बिल्कुल हमने इसमें घी डाली थी, मलाई डाला था, तो बिल्कुल भी laddu जो है बहुत ज़्यादा ऑयली जैसे नज़र नहीं आ रहे हैं, बहुत ही ड्राई दानेदार laddu नज़र आ रहे हैं। आप देख सकते हैं कि मेरे हाथों में भी इसके हल्के हल्के दाने नज़र आ रहे हैं। मैं आपको इसे तोड़कर बताती हूँ। देखिए कितने आसानी से टूट रहा है और बहुत ही सॉफ्ट laddu बने हैं, मुंह में जाते ही घुलने वाले laddu हैं। तो इस लॉकडाउन के समय में अगर आपको कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है और कुछ हेल्दी खाने का मन कर रहा है तो आप इस तरह से chawal ke ladoo ज़रूर बनाएं। उम्मीद है आपको ये recipe पसंद आई होगी। तो मुझे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और ये recipe ज़रूर ट्राई करें।